अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की और वहां का हाल जानते हैं क्योंकि आज तीसरे चरण की वोटिंग है और ऐसे में मेरे दो सहयोगी राजेश कुमार और कुमार सोनू हम मेरे साथ जुड़ चुके हैं। राजेश करहल से हैं और कुमार सोनू इटावा से। राजेश, पहले मैं आपका रुख करूंगी। करहल की बात की जाए तो एक ऐसी सीट जो सबसे इंपॉर्टेंट मानी जा रही है, हॉट सीट मानी जा रही है और अखिलेश यादव यहां से चुनावी मैदान में है, तो वहां किस तरह की तस्वीरें और राजनीतिक समीकरण आप देख रहे पा रहे हैं?
देखिए, करहल की सीट बेशक सबसे हॉट सीट है उत्तर प्रदेश में और सिर्फ उत्तर प्रदेश नहीं पूरे देश की नजर है इस सीट पर, क्योंकि अखिलेश यादव पहली बार विधायक बनने के लिए इस सीट से उतरे हैं। हालांकि इस सीट पर साल उन्नीस सौ तिरानवे से समाजवादी पार्टी का कब्जा रहा है। साल दो हज़ार दो में एक बार बीजेपी जरूर जीती थी, लेकिन वो विधायक बाद में समाजवादी पार्टी में चले गए थे। तो लगातार ये गढ़ रहा है समाजवादी पार्टी का। यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी ने इस बार यहां से केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल को मैदान में उतारा और उन्होंने मुकाबले को दिलचस्प बना दिया, रोचक बना दिया। उन पर हमला भी हुआ और बाद में खुद मुलायम सिंह यादव को भी यहां प्रचार में उतरना पड़ा। भारतीय जनता पार्टी से लेकर लगातार समाजवादी पार्टी पर तंज कसती रही कि अखिलेश यादव ने यहां से पर्चा भरने के बाद यह कहा था कि वो सीधे यहां पे से जीत का सर्टिफिकेट लेने आएंगे, लेकिन उसके बाद वो प्रचार में आए। नेताजी भी यानी कि मुलायम सिंह यादव भी प्रचार में आए। ये भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बार बार कहा गया। वहीं समाजवादी पार्टी का कहना है कि वो इनका उनका ये पारिवारिक जगह है, वो अपने परिवार से मिलने आते हैं। तो कोशिशें दोनों तरफ से पूरी की गई हैं। अब आज जनता तय करेगी कि कौन यहां से विधायक बन के जाता है, एसपी सिंह बघेल जीतेंगे या फिर अखिलेश यादव लखनऊ में यहां से जीत के जाएंगे, ये आज तय हो जाएगा।
जी
ज्योत्सना,
बिल्कुल आज तय हो जाएगा और इंतजार 10 मार्च का रहेगा। कुमार सोनू, इटावा की बात की जाए, समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है ये इलाका और पिछले कुछ दिनों में लगातार चुनाव प्रचार हम देख रहे हैं चरम पर है। बीजेपी ने सीधी सीधी चुनौती समाजवादी पार्टी को यहां से दी है। आप किस तरह की तस्वीरें वहां से हमारे सामने ला रहे हैं?
देखिए ज्योत्सना, मैं आपको तस्वीर बता दूं कि तीन विधानसभा सीटें हैं यहां पर, इटावा सदर, भरथना और तीसरी जसवंत नगर। जसवंत नगर विधानसभा सीट से शिवपाल सिंह यादव जो हैं वो विधायक है, उन्नीस सौ तिरानवे से यहां से वो सिटिंग एमएलए है। और इस सीट के बारे में एक और बात आपको बता दूं कि उन्नीस सौ सत्तावन से यहां पर वही उम्मीदवार जीता है जो यादव रहा है, यानी कि उन्नीस सौ सत्तानवे से सत्तावन से लेकर अब तक यहां पर यादव विधायक रहे। फिलहाल आपको तस्वीर दिखा दूं, ये अभिनव विद्यालय है सैफई का, और मुलायम सिंह यादव का जो कुनबा है वो यहां आज वोट डालेगा। खुद मुलायम सिंह यादव पहुंचेंगे, रामगोपाल यादव, शिवपाल यादव, अखिलेश यादव का वोट यहां पर है, अपर्णा यादव का वोट यहां पर है। अखिलेश यादव तकरीबन साढ़े दस बजे के करीब उनका हेलीकॉप्टर लैंड करेगा और उसके बाद यहां से वोट डालेंगे और उसके बाद आगे चुनाव प्रचार में जाएंगे। फिलहाल ये यादव लैंड है और कहीं ना कहीं यादव परिवार की साख का भी सवाल है। पिछली बार साल दो हज़ार सत्रह में यहां की दो विधानसभा सीटों पर बीजेपी ने कब्जा किया था और एक जसवंत नगर विधानसभा सीट जहां पर इस वक्त हम मौजूद हैं सैफई में, इस सीट से शिवपाल सिंह यादव जी चुनाव जीते थे। रही बात 16 जिलों की उनसठ विधानसभा सीटों की अगर हम बात करें तो उनमें से उनचास सीटें जो है साल 2017 में बीजेपी के पास थी, नौ समाजवादी पार्टी के पास और एक सीट जो है बीएसपी के खाते में गई थी।
हम्म।
तो बीएसपी को अपनी साख तो बचानी ही है और उसको मजबूत और करने की लड़ाई है। तो वहीं समाजवादी पार्टी जो है इस यादव लैंड पर अपना वर्चस्व दिखाने की एक साख है। खुद मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार जो समाजवादी पार्टी के हैं अखिलेश यादव, उनकी किस्मत का आज फैसला ईवीएम में बंद हो जाएगा। फिलहाल आप देखें कि यहां पर वोटिंग होनी है तो अब आपसे कुछ ही देर में वोटिंग शुरू हो जाएगी। फिलहाल 16 जिलों की उनसठ विधानसभा सीटों पर आज ज्योत्सना जो है मतदान होना है, जिसमें से इटावा की तीन विधानसभा सीटें, करहल जो
कुमार सोनू, क्योंकि आप वोटिंग का जिक्र कर रहे हैं और आज तीसरे चरण का मतदान भी होना है, आ, पंजाब की बात की जाए तो वोटिंग के वक्त में बदलाव किया गया है, आठ बजे से वहां मतदान शुरू होगा। तो उत्तर प्रदेश इसे क्या अपडेट, क्या यहाँ आठ बजे शुरू होगा या नॉर्मल सात बजे के टाइम, सात बजे का ही टाइम है?
देखिए यहाँ पर अभी टाइमिंग में को लेकर कोई बदलाव नहीं है, सात बजे का ही समय है, सात बजे से यहाँ पर वोटिंग शुरू होगी। फिलहाल जैसे मैंने कहा कि इस वक्त हम सैफई में मौजूद हैं, जो कि मुलायम सिंह यादव का पूरा परिवार यहाँ पर रहता है और शिवपाल सिंह यादव यहाँ पर हैं, रामगोपाल यादव जो कि मुलायम सिंह यादव परिवार के एक अहम सदस्य भी हैं और सबसे पहले यादव परिवार में वोट डालने के लिए रामगोपाल यादव ही पहुंचते हैं।
जी।
तो माना जा रहा है कि अब से कुछ देर में रामगोपाल यादव यहाँ पर पहुंचेंगे, वोट डालेंगे।
जी
जी।
चलिए, इंतजार रहेगा उन तस्वीरों का भी। राजेश का रुख कर लेते हैं। राजेश, करहल में किस तरह से हलचलें तेज हो गई हैं, क्योंकि बस पांच मिनट का वक्त रह गया है सात बजने में और हमने देखा है कि उत्तर प्रदेश के वोटर्स वक्त से पहले पहुंच जाते हैं।
बिल्कुल लोग उत्साहित रहते हैं और आपको मैं दिखा दूं कि यहाँ पे वोटर्स पहुंचे हुए हैं। आ, मैं करहल में पिछले तीन चार दिनों से मैं हूं और लगातार देख रहा हूं कि प्रत्याशी से ज्यादा वोटर उत्साहित है यहाँ पे। उन्हें इंतजार था आज के दिन का कि वो मतदान का दिन आए और वो वोट करें। और इस वक्त मैं किरथुआ गांव हूं, करहल में ये किरथुआ गांव पड़ता है और वहां पे पहुंचा हूं। आपको दिखा तस्वीरें दिखा दूं कि लोग लाइन में अभी से खड़े हो गए हैं। वक्त बाकी है पांच मिनट का, लेकिन आप तैयारियां देख लीजिए पूरी हो गई है। लोग मतदाता जो हैं वो पहुंच चुके हैं। इससे अंदाजा लगाया जा सकती लगाया जा सकता है ज्योत्सना कि लोग कितने उत्साहित हैं इस इलाके में। तकरीबन यहाँ पे एक लाख चौवालीस हजार वोट जो है वो यादवों का है। यहाँ पर यही वजह है कि समाजवादी पार्टी जो है इसे गढ़ मानकर चलती है। लेकिन एसपी बघेल ने यहाँ पर आकर मामला रोचक बनाया है, मुकाबला रोचक बनाया है। बीजेपी की तरफ से तमाम बड़े नेता यहाँ पर प्रचार करने पहुंचे, समाजवादी पार्टी की तरफ से तमाम बड़े नेता यहाँ पर प्रचार करने पहुंचे। अब आज के दिन भाग्य तय होगा, आज के दिन पेटी में भाग्य बंद हो जाएगा। अखिलेश यादव या फिर एसपी बघेल कौन जीता है तो 10 मार्च को पता चलेगा। लेकिन मतदाता आज जरूर तय कर देगा कि किसके वादों में ज्यादा दम था, किसके जो वादे किए गए उस पर किसके वादे पर ज्यादा भरोसा करती है करता है मतदाता, वो आज तय हो जाएगा।
जी जी
ज्योत्सना।
बिल्कुल। राजेश, मैं कुमार सोनू का एक बार फिर से रुख कर लेती हूं। तब तक अगर आपके लिए संभव हो वोटर्स से बात करना तो आप प्लीज कोशिश कीजिए। कुमार सोनू, अगर सुरक्षा के लिहाज से बात की जाए तो किस तरह के इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि हमने पिछले दो चरणों में देखा है कि दोनों ही पार्टीज की तरफ से लगातार कंप्लेंट की गई है अलग अलग सुरक्षा मुद्दों के मद्देनजर। अच्छा, कुमार सोनू जुड़े थे हमारे साथ इसी बीच।
देखिए, क्योंकि यादव लैंड है।
जी जी, कही आपके बाद आप बात कंप्लीट कर लीजिए।
देखिए बिल्कुल यादव लैंड पर आज वोटिंग है और इटावा जो जिला है वो हमेशा से ही हॉट माना जाता है राजनीति को लेकर, क्योंकि सूबे की एक राजनीति जो है वो इटावा शहर से भी चलती है। तो फिलहाल यहाँ पर जो वोटिंग को लेकर तमाम सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए गए हैं, यूपी पुलिस के जवान, पीएसी, साथ साथ पैरामिलिट्री फोर्सेज के जवान यहाँ तैनात किए गए हैं। ऑब्जर्वर जो है चुनाव आयोग की तरफ से वहाँ यहाँ नियुक्त किए गए हैं ताकि किसी भी तरीके से कोई वोटिंग के दौरान कोई समस्या ना हो। ईवीएम को लेकर जो है खासा एहतियात बरता जा रहा है कि कोई खराबी की शिकायत ना आए और समय पर जो है वोटिंग शुरू हो। तो तमाम जो सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम है वो पूरे कर लिए गए हैं और अब यहाँ पर वोटिंग शुरू होने वाली है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।